बड़ी खबर हम आपको बताते चले ओल्ड लिपुलेख की यात्रा पर साड़े अठारा हजार फीट की उचाए पर मौझूद ओल्ड लिपुलेख भारत चीन की सीमा पर मौझूद है इस इलाके से तेपद में मौझूद कैलाश परवत के साक्षा दर्शन होते हैं लेकिन यहां तक पहुच पाना आसान नहीं होता नियूज 18 देश का पहला ऐसा चानल है जो ओल्ड लिपुलेख तक पहुचा है चाइना बॉर्ड पर ओल्ड लिपुलेख यह वो इलाका है जहां से पवित्र कैलाश के दर्शन आसानी से होते हैं लेकिन यहां पहुचने के लिए पिथारागर से 220 किलोमेटर का सफर्टाय करना होता है दार्चुला के बाद से यह सफर बहुत होता है पाडियों के बीच खतरनाक रास्तों को पार करते वे यहां पहुचना पड़ता है और हायर हिमालिया के खतरनाक रास्ते और लगतार कम होते ऑक्सिजन की वज़ह से यहां आने वालों की परिक्षा सी हो जाती है आपको बता दे 2020 से कैलाश मांसरोवार यात्रा पूरी तरह से बंद है और ऐसे में भारत में तिबबत में मौजूद कैलाश परबट के दर्शनों के लिए पहली बार अपनी सरजमी से ही राश्ता तलाशा है ये रास्ता कई चुनौतियों से भरा हुआ है लेकिन यहां से पवित्र कैलाश के दर्शन हो सकते हैं और इसके लिए हमें चीन पर निर्भर नहीं होना होगा ये लाइफ तस्वीरें आप देख रहे हैं चीन की पाबन्दी का मोतोर जवाब भारत ने तलाश लिया है अब हम अपनी ही जमीन से कैलाश परवत के दर्शन कर सकते हैं ओल्ड लिपुलेग ये वो सीमा है जो भारत और चीन के बीच मौजूद है नो मैंस लेंड है टीवी के तियास में पहली बार एक टीम यहाँ पहुँची है जो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं बहुत ही बेहत होपसूरत आकरशक यह नजारा है और साथ ही कैलाश मांसरवर की यात्रा जीन की ओर से बंद किये जाने के बाद कैलाश जी के दर्शन के लिए बड़ी संक्या में श्रधालू जो परिशान रहते हैं उनके लिए भी एक जरिया एक रास्ता यहां बन गया है हलांकि यह रास्ता बहुत ही दोरगम है यहां जो सबसे बड़ी समस्या है वो यह कि अभी तक पैदल ही यहां तक पहुचा जा सकता है 200 किलोमेटर से जादा की दूरी है जिसे पैदल पार करना होता है और इस बीच घड़ी चड़ाई होती है साथ ही बहुत ही खतरनाक यह रास्ते हैं आप देख सकते हैं इन रास्तों को पत्थर, पूरे रास्ते, छोटे-छोटे कंकर जिन पर चलना होता है एक तरफ धलान, दूसरी तरफ परवर 220 किलोमेटर की यह दूरी है जो की पैदल पार करनी होती है महादेव बैठे ही ऐसी जगह है अगर उन से हमें मिलना है तो लेकिन उन्होंने शक्ती दिया है और वही सबको शक्ती देते हैं अंसर अबर तो नहीं, पर सामने भगवान बोलेनात, शिप संकर, कैलाशी के दर्संकर, मैं अभी भूत हो और मैंने एक ही प्रत्ता किया है कि ए भगवान, तुम मेरे भारत को अखंड भारत बना दो भारती टेलिविजन के इद्यास में न्यूज 18 पहला चैनल बना है जो ओल्ड लिपुलेक पर पहुँचा है ओल्ड लिपुलेक पर हम लोग पहुँचे हैं पवित्र केलास के साक्षियात दर्शन हो रहे हैं इस हाइट पर पहुँचना काफी चुनोती पूर्ण है, कठीन है लेकिन ये सपर एक तरीके से काफी कुछ सिखाने वाला है कि हैर हमालियाद में किस तरीके से जाय जाता है किस तरीके से रा जाता है और नेचर से कैसे खुद को एड़ेस्ट करना है वो ये सपर आपनी को शिखाता है हमारे साथ कई अन्नी लोग भी यहाँ पर आए है जिनके लिए यात्रा काफी कठीन थी लेकिन यहाँ पर पहुँच कर वो काफी सुकून महसूस कर रहे है विजावर्दन उपरेती, न्यूज एटीन, ओल्ड लिपुलेक, पित्वरादान देश के लीडिंग डिजिटल फनेंशल प्लेटफर्म मनी कंट्रोल ने एक और बड़ा मुकाम हसल किया है गूगल आंकडों के मताबिक पेज व्यूज की बात की जाए तो ईटी के मुकाबले 40 फीसदी ज्यादा है कम स्कोर के आंकडों से ये भी पता चलता है कि मनी कंट्रोल में लोग किसी दूसरे प्लेटफर्म के मुकाबले ज्यादा टाइम स्पेंड कर रहे हैं सितंबर में 407.48 मिलियन मिनिट्स स्पेंड किया गया मनी कंट्रोल को सबसे जादा देखा लोगोंने मनी कंट्रोल प्रीमियम सर्विस प्लेटफर्म मनी कंट्रोल प्रो के भी अभी हाल ही में 10 लाख सब्सक्राइबर्स पार हुए हैं मनी कंट्रोल आज देश का सबसे बड़ा डिजिटल न्यूज सब्सक्रिप्शन है साथ ही इसकी गिरती दुनिया के टॉप 15 डिजिटल प्लेटफॉर्म्स में होती है मनी कंट्रोल एप का इस्तमाल हर महीने तक्रीबन 70 लाख लोग कर रही है और ये नंबर बढ़ता ही जा रहा है आपको बता दे मनी कंट्रोल नेटवर्क 18 का हिस्सा है